नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Krishna classes में। तो दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि जो ये आजकल खबरें आ रही है uksssc से संबंधित, मैं आप सभी को इस पर डेली 9 से 10 के बीच एक वीडियो अपलोड करूँगा, तो आप सभी लोग सारी न्यूज़ देख सकते हैं और तथ्यात्मक जानकारी रहेगी न्यूज़ के बेस पे, जो भी जानकारी आप सभी को प्राप्त कर दी जाएगी। बाकी दोस्तों, अंत में कुछ मैं आप सभी से डिस्कशन करना चाहूँगा, तो लास्ट तक बने रहे। कुछ मैं बताना चाहूँगा आज जो पिछला संवाद है सचिव साहब का, तो uksssc सचिव साहब, और साथ में एक न्यूज़ आई है दोस्तों, यहाँ पे अध्यक्ष भी किसी को बना दिए गए हैं, uksssc के ही सदस्य है। तो सभी न्यूज़ देखें दोस्तों, और डेली ये न्यूज़ आप सभी के लिए अपडेट कर दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और बाकी दोस्तों, आगे uksssc में जो lab assistant और हॉर्टिकल्चर की क्लास है वो कुछ दिनों में शुरू होने वाली है। शायद lab assistant की आज या कल से शुरू कर दूँ जाऊँ, और साथ में हॉर्टिकल्चर की आपको कुछ दिनों में शुरू कर दी जाएगी। तो दोस्तों, पढ़ते हैं सचिवालय में भर्ती का भी पर्दाफाश। तो दोस्तों, सचिवालय रक्षक भर्ती पेपर लीक में एसटीएफ की ओर से रायपुर थाने में छः लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया है। सभी आरोपी uksssc पेपर लीक मामले में भी शामिल है। तो ये दोस्तों आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर है, वहाँ पे भी पर्दाफाश कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, मैं वन दरोगा जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी कुछ अपडेट लेके आया हूँ, देखते हैं क्या होता है। प्रिंटिंग प्रेस कर्मी ने लीक किया पेपर। एसटीएफ अजय सिंह ने बताया कि uksssc पेपर लीक मामले में गिरफ्तार आरोपी से पूछताछ के बाद इस भर्ती से जुड़े कई तथ्य मिले। इस पेपर का भी आयोग की लखनऊ स्थित प्रिंटिंग प्रेस के कंप्यूटर ऑपरेटर प्रदीप पाल ने लीक किया। उसने परीक्षा से एक दिन पहले पेनड्राइव में दूसरी कर्मचारी जयजीत को पेपर दिया। तो ये दोस्तों जो यूपी वाले हैं, हमें इसमें एक बाद में डिस्कस करेंगे कुछ, ये यूपी में ना होके हिमाचल में होना चाहिए, वहाँ पे काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। तो पंतनगर विश्वविद्यालय का रिटायर अफसर जोशी गिरफ्तार। तो पंतनगर विश्वविद्यालय uksssc पेपर लीक मामले में पंतनगर विश्वविद्यालय के पूर्व एईओ को गिरफ्तार किया गया है। मामले में तेईसवीं गिरफ्तारी है। आरोपी लखनऊ की प्रेस से जुड़ा था और परीक्षा के प्रश्न पत्र हल्द्वानी एवं आसपास के अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराए थे। उसे 80 लाख रुपए मिले थे। तो दोस्तों, कुछ यहाँ पे भी काफ़ी उच्च स्तर का ये जो पेपर लीक का मामला है दिख रहा है। 6 से 10 लाख में बेचा पेपर। पेपर को प्रेस के कर्मचारी जयजीत ने पीआरडी के कर्मचारी मनोज जोशी निवासी सेरा पार्टी जिला जिला चंपावत को दिया।
उसके बाद पेपर सितारगंज न्यायालय में कनिष्ठ सहायक मनोज जोशी को दिया गया। वहाँ से कुलवीर सिंह निवासी सादीपुर, बास्टा, चांदपुर, बिजनौर और दीपक चौहान निवासी मखड़ेत टिहरी गढ़वाल को उपलब्ध कराया गया। अभ्यर्थी को छः से दस लाख रुपए में बेचा गया। विश्वविद्यालय में ही प्रेस हुआ प्रेस से संपर्क। विश्वविद्यालय के परीक्षा व प्रिंटिंग कार्य के लिए लंबे समय से uksssc परीक्षा प्रिंटिंग प्रेस RIMS Lucknow के लोगों से जुड़ा था, जहां से परीक्षा के पूर्व में प्रश्न पत्र एक मध्यस्थ के माध्यम से प्राप्त किए। उसने पेपर हल्द्वानी व आसपास में छात्रों को दिए, जिसकी एवज में 80 लाख रुपए मिले थे। निरस्त होगी तीन परीक्षाएं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वन दारोगा वालों के लिए भी बताना चाहूँगा कि जितना हो सके आप uksssc को दोस्तों मेल करिए, क्योंकि जो ये परीक्षाएं हैं जैसे स्नातक स्तरीय, सचिवालय सुरक्षा और कनिष्ठ सहायक, और इससे पहले भी दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड की जो परीक्षा थी वहाँ पे भी घपला हुआ था। मतलब ये जो लोग हैं 2016 से चले आ रहे हैं, तो ये दोस्तों सोचने वाली बात है, जब 2016 में ये मामला हो चुका है, 2022 तक पहुँच चुके हैं, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता जो बीच की परीक्षा है, ऐसा तो कोई होगा नहीं जो 2016 में पेपर बेच रहा है, क्या वो 2022 में सिर्फ स्नातक स्तरीय का ही पेपर बेचेगा? बिल्कुल भी नहीं। तो ये जो तथ्य है, 300 क्वेश्चन डिलीट हुए, 300 क्वेश्चन डिलीट हुए, ये सभी जो तथ्य है इसके आधार पे अगर हमारे पास साक्ष्य नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि इस पर जांच नहीं होनी चाहिए। वन दारोगा की परीक्षा भी निरस्त होनी चाहिए, हम इसके पूर्ण समर्थक हैं, क्योंकि जो कुछ भी हो रहा है, एजेंसी प्रिंटिंग प्रेस एजेंसी से पेपर लीक हो रहे हैं, मतलब वन दारोगा भी वहीं बना है तो हंड्रेड वन परसेंट है, हंड्रेड वन परसेंट गारंटी देता हूँ वो भी फिर लीक हुआ होगा। अभी जितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो सिर्फ उतने पर ही सवाल जवाब कर रहे हैं। एसटीएफ को इस पर जांच करनी चाहिए और वन दारोगा का पेपर है वो भी कैंसिल कर दिया, दिया जाना चाहिए। और अगर कुछ भी इसके, देखो दोस्तों इसके पीछे तथ्य है, मैं बता रहा हूँ 300 क्वेश्चन डिलीट हुए हैं, तो ये कोई कम आंकड़ा नहीं होता है। मतलब कि ऐसा भी आपके पास क्या टीचर है जो 300 क्वेश्चन, यहाँ पे कोई भी इंस्टीट्यूट हो वहाँ का इतने हार्ड तो क्वेश्चन भी नहीं दिखे, वो क्वेश्चन भी ठीक ठाक लेवल के थे कि आउट ऑफ सिलेबस है, ऐसा भी नहीं था। कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो टेंथ के सिलेबस में थे उन्हें डिलीट कर दिया गया, कुछ क्वेश्चन सच में आउट ऑफ सिलेबस थे उन्हें रखा गया है। तो ये जो समझ में नहीं आ रहा है, किसी को किसी शिफ्ट में 20-20 25-25 नंबर बैठ रहे हैं, तो ये आंकड़ा थोड़ा सा एक मतलब आप सीधा सीधा एसटीएफ और uksssc के सामने जो हमारे नए सचिव जी हैं उनके सामने रखना चाहिए कि ये आंकड़ा संतुष्टजनक नहीं है। अगर लीक भी नहीं हुआ है तो इन आंकड़ों के आधार पे भी पेपर कैंसिल कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि 20 या 25 नंबर किसी अभ्यर्थी को एक स्टेट लेवल में मिल रहे हैं, वो भी नॉर्मलाइजेशन के नाम पे, और किसी के 7 से 10 नंबर कम हो रहे हैं, तो ये अच्छी चीज़ें नहीं है। इन चीज़ों पे ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए और पेपर को पुनः एक शिफ्ट में, शीघ्र अतिशीघ्र एक शिफ्ट में, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ अस्सी हज़ार बच्चे हैं, एक शिफ्ट में ऑनलाइन या ऑफलाइन करवा देना चाहिए। यहाँ पे मैं सभी वन दारोगा वाले अभ्यर्थी है जितने भी, सभी को ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मेल करें। बाकी दोस्तों आयोग और एसटीएफ अपने स्तर पर जांच कर रहा है। आगे दोस्तों नई न्यूज़ है, सचिवालय भर्ती में हुए घोट हुआ घोटाले का ट्रायल। तो ये देखिए दोस्तों, सचिवालय भर्ती में घोटाले का ट्रायल किया गया था, ठीक है। स्नात स्नातक स्तरीय परीक्षा में सेंध से पहले परीक्षा माफिया ने सचिवालय सुरक्षा संवर्ग परीक्षा में पेपर आउट का सफल ट्रायल किया था। मतलब कि उन्होंने एक चेक करने के लिए सफ, जो ताकि उसमें कम सीटें थी तो ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, तो वहाँ पर एक ट्रायल किया गया था उनका कि जिससे वो स्नातक स्तरीय परीक्षा को भी क्या कर सके, भेज सके। तो दोस्तों आप इस पे देख सकते हैं नौकरी के लिए चयनित अभ्यर्थियों का प्रदर्शन। तो दोस्तों यहाँ पे जो ये चयनित अभ्यर्थी है, यहाँ इनका भी थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए सरकार को। हम यही कहना चाहेंगे कि जो जिनका चयन हुआ है, क्योंकि सीटें बहुत है, 900, 300, 400 के आधार पे ये भी हो सकता है कि भाई 300-400 अभ्यर्थी जो इसमें मामले में धांधली में शायद इनके नाम आ जाए, लेकिन बाकी जो 500 अभ्यर्थी है वो आंकड़ा भी कुछ कम नहीं होता है। उस पर भी हमारे मुख्यमंत्री जी को ध्यान रखना चाहिए और एक इस प्रकार की पद्धति होनी चाहिए कि अगर 500 अभ्यर्थी पारदर्शी रूप से सिलेक्ट हुए हैं, उनके आसपास कोई कांटेक्ट में ये जो जिन्होंने पेपर खरीदा ऐसे अभ्यर्थी ना आए, तो उन 500 अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग देनी चाहिए और उन पर उसके बाद भी कार्रवाई करते रहना चाहिए। तो ये मेरा अपना सुझाव है दोस्तों, ऐसा होना चाहिए। और आगे जो पेपर है उसे 400 अभ्यर्थी के लिए करवा देना चाहिए। जिन्होंने पेपर भरा है, अभी तक फॉर्म भरे थे, उन्हीं के आधार पे ये पेपर होना चाहिए बाकी 400 अभ्यर्थी के लिए। और जो इसमें बाहर हो जाते हैं उनको एग्ज़ाम में बैठने का मौका नहीं देना चाहिए। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है, इससे न्याय की स्थिति होनी चाहिए, क्योंकि हमारे पुराणों में भी कहा गया है एक के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। 100 बेगुनाह छूट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, माफ़ कीजिएगा। सौ गुनाहगार छूट जाए लेकिन एक बेगुनाह को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। तो इसकी सज़ा इन लोगों को नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि ये सही बात है, चाहे उच्च स्तर का कितने भी अभ्यर्थी हो या कुछ भी हो, उन्होंने चाहे I S U P S C का पेपर भी निकाल दिया हो, दूसरी बार अगर वो छः सात महीने अपनी स्टडी को छोड़ देते हैं तो शायद काफ़ी दिक्कतें आ जाती है। अगली बार सिलेक्शन ना होने के चांसेस भी उतने ही बने रहते हैं जितने सिलेक्शन होने के, मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस रहते हैं। तो अभ्यर्थी अगर सिलेक्ट हुआ है तो उसको इसके आधार पे उन्हें रखना चाहिए, ये मेरा अपना स्वयं का मानना है। बाकी दोस्तों अगर यहाँ पे भी नॉर्मलाइजेशन का खेल ज़्यादा हुआ है तो मुझे लगता है कि अभ्यर्थियों को इस पे ज़्यादा उछल कूद करने की ज़रूरत नहीं है। जिनका सिलेक्शन नॉर्मलाइजेशन के बेस पे हुआ है वो पढ़ाई करें, अभी से टाइम है, वो पढ़ाई करें और फिर दोबारा पेपर दे सकते हैं। क्योंकि अगर तुम्हारा सिलेक्शन नॉर्मलाइजेशन के ज़ोर पे हुआ है, ये कुछ भी ऐसा कुछ नहीं है, आप सभी लोग फिर से तैयारी करके पेपर में बैठ सकते हैं। अभी भी समय है, पाँच से चार महीने का समय है। आप अगर अच्छे से फिर से बैठते हैं तो आपके चांसेस वही फिफ्टी परसेंट तो बने रहते हैं सिलेक्शन होने के। फिफ्टी परसेंट बाहर के चांसेस है, तो वो नॉर्मलाइजेशन से आपका सिलेक्शन हुआ था, ये समझ के अपना साइड अगले पेपर की तैयारी कर सकते हैं। थपलियाल भर्ती आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष। दोस्तों मैंने दोनों पक्ष रख दिए हैं अभ्यर्थियों के लिए, तो इस पे आपको जो पक्ष सही लगता है आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब दोस्तों थपलियाल भर्ती आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष, सरकार ने उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के सदस्य प्रकाश थपलियाल को आयोग का कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया है। एस राजू के इस्तीफे से उक्त पद खाली चल रहा था। उधर बतौर परीक्षा नियंत्रक नियुक्ति पीसीएस अधिकारी शालिनी नेगी ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। तो दोस्तों जो शालिनी नेगी जी है हमारे पीसीएस अधिकारी परीक्षा नियंत्रक है, वो उन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है और कार्यवाही अध्यक्ष हमारे बना दिए गए हैं uksssc के प्रकाश थपलियाल जी, तो इनको कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया गया है। ये अच्छी खबर है दोस्तों सभी के लिए। भर्ती घपले पर कार्रवाई देश भर के लिए नज़ीर साबित होगी। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या स्थिति होती है। अभी तो धामी जी ने कहा है ऐसा होता भी है या नहीं होता है, क्योंकि कुछ मामला यहाँ पे ये समझ समझ सकते हैं आप, दाल में कुछ काल चल रहा है। पेपर लीक में धरा शिक्षक निलंबित। चलो जी, घोटाले की सीबीआई जांच जरूरी। बिल्कुल दोस्तों, अगर भाजपा सरकार इसको, इससे कोई दिक्कत नहीं है, जांच सही से कर रही है और कोई लोग चाहते हैं कि उन्हें सीबीआई जांच करवानी है तो एसटीएफ को आप बोलिए कि आप सारा अपना जितना भी अभी तक जांच की गई है वो सीबीआई को सौंप दे और सीबीआई जांच करवा देनी चाहिए। इसमें मुझे नहीं लगता भाजपा को कोई आपत्ति होनी चाहिए। अगर वो सच में जीरो टॉलरेंस की सरकार चाहते हैं तो उन्हें सीबीआई जांच करवाने से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। और जो एसटीएफ की टीम है वो अपना अन्य कार्य में लगे रहे, तो ये हो जाना चाहिए। या एसटीएफ और सीबीआई दोनों मिल के जांच कर सकती है दोस्तों। एसटीएफ क्योंकि ये ज़मीनी स्तर पे जितना ज़्यादा होगा कार्य उतना हो सकता है, इससे भाजपा और कांग्रेस दोनों संतुष्ट रहेगी और बच्चे भी संतुष्ट रहेंगे कि दो दो टीमें यहाँ पे जांच कर रही है और हमारे धामी जी का आभार ही व्यक्त करेंगी। और जो धामी जी को उन 500 अभ्यर्थी या 400 अभ्यर्थी जितने भी बचते हैं वो पारदर्शी रूप से सिलेक्शन हुआ, उनके बारे में थोड़ा सा सोचना चाहिए। तो ये मेरा स्वयं का विचार है। तो जैसा कि दोस्तों सुरेंद्र सिंह रावत जी ने अपना संवाद दिया था कि शुक्रवार को साढ़े चार से पाँच बजे तक, तो आज शुक्रवार है, मैं कोशिश करूंगा वहां जाने की और सभी प्रश्नों के उत्तर लाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए क्या क्या प्रश्न है, आप सभी के प्रश्न मैं uksssc के पास लेके जाऊंगा और वहां से उनसे आप सभी अगर नहीं आ सकते देहरादून, कहीं दूर दूर से अभ्यर्थी है, तो सभी के आंसर मैं आप सभी के क्वेश्चन वहां पे दूंगा और आंसर वहां से लेकर आऊँगा और आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। बाकी दोस्तों धन्यवाद। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, अगर आपको पसंद है ये तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों। बाकी सभी के लिए डेली अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जब तक ये मामले और प्रकरण चलते हैं तब तक 9 से 10 के बीच में ये वीडियो अपलोड करूंगा डेली। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें।